दोस्तो अगर आपको भी सरकार की निकाली गई इसकीम स्वच भारत योजना के तहट सोचालाई बनाने के लिए 12,000 की रासी अभी तक नहीं मिली है तो आप सभी लोग के लिए गुड नियूस निकल के आ चुती है क्योंकि सरकार के दोवारा सोचालाई 2.0 के मातियम से ओनलाई अवेदन की परकिरिया को स्टार्ट कर दिया गया है इस बार केवल उन्ही लोग को सोचालाई बनाने के लिए 12,000 की रासी दी जाएगे जिन्हें पिछले बार कोई लाब नहीं मिला था तो दोस्तो अगर आप भी उन्हीं में से एक है जिन्हें अभी तक सोचालाई बनाने के लिए 12,000 की रासी नहीं मिली है तो चलिए वाप लोगों बताते हैं कि सोचालाई 2.0 के लिए आप लोग ऑनलाई अवेदन कैसे करेंगे तो दोस्तो सोचालाई योजना 2.0 का ऑनलाई अवेदन करने के लिए सबसे पहले अपने मोबायल या कम्प्यूटर में कोई सभी एक ब्रॉजर आपिन करेंगे और इसमें आप सर्च करेंगे सोच भारत मिसन इसे सर्च करते ही आपको फर्स्ट में ही सोच भारत मिसन.gov.in का एक ओफिस्यल लिंक मिलेगा आप इस लिंक पे क्लिक करेंगे फर्स्ट लिंक पे क्लिक करते ही आप सवच भारत मिसन के ओफिस्यल वेबसाइट पे चले आएंगे दोस्तों इस वेबसाइट पे आने के बाद सोचालाई योजने 2.0 का ओनलाइन अवेधन करने के लिए आपको यहाँ पे एक option दिखेगा citizen corner का आप जैसे इस पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे second number में एक option दिखेगा application form for IHHL तो आप लोग भी इसी option पे क्लिक करेंगे next page में आप लोग सवच भारत मिसन phase 2 के official website पे चले आएंगे जहाँ पे आपको login करने के लिए बोला जा रहा है इसमें सबसे पहले आप लोग यहाँ पे अपना mobile number को fill करेंगे and get OTP के option पे क्लिक करेंगे इसके बद आपके mobile number पे एक OTP जाएगा उस OTP को यहाँ पी इस column में fill करके verify OTP के option पे क्लिक करेंगे mobile number को verify करते ही आपसे कुछ होग details मांगे जाएंगे जैसे सबसे पहले आप यहाँ पे अपना नाम फिल करेंगे जिसके नाम से आप अवेधन कर रहे हैं उनके gender को select करेंगे address वाले column में अपना full पता को यहाँ पे fill करेंगे state को अपना select करेंगे इस capture code को इस column में fill करके submit के option पे क्लिक करते ही आपका जो registration का process है वो यहाँ पे complete हो जाएगा registration को complete करने के बाद आप लोग लोग इन वाले dashboard में आएंगे login वाले dashboard में कैसे आना है मैंने आपको पहले बताएए आप सवच भारत mission के official portal पे आएंगे citizen corner के option पे क्लिक करके application form for IHHL के option पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने login का dashboard खुल जाएगा ठीक है तो दुसरो login करने के लिए आपने जो number से registration किया है उस number को यहाँ पे fill करेंगे उनका details यहाँ पे बताए जा रहा है जैसे अगर आप BPL धारक है तो आप असानी से इसके लिए अवेधन कर सकते हैं अगर आप अपने माताजी के नाम से अपनी पत्नी के नाम से भी यहाँ पे online आवेधन कर सकते हैं तो दोसो नया आवेधन करने के लिए आपको यहाँ पे application के option पे click करेंगे तो आपके सामने सौचालाई योजना का online form खुल के चलाएगा तो दोस्तों इस form के ऊपर में देखेंगे तो आपका state already selected रहेगा इसके बाद आप लोग अपना जिला के नाम को select करेंगे फिर अपना block select करेंगे ग्राम पंचायत को select करेंगे आपका village मतलब गाउं कौन सा है वो भी यहाँ पे select करेंगे इसके बाद आपके गाउं का जो टोला का नाम होता है वो टोला को आप यहाँ पे select कर लेंगे next section में आप जिसके नाम से शौचालाई के लिए apply कर रहे हैं उनका नाम अधार के according fill करेंगे जो भी अधार कार्ड पे spelling है same to same send को देंगे and verify अधार number के option पे click करेंगे अधार verify करने के बाद आप candidate के पती या पिता का नाम fill करेंगे अगर यह form आप साधी सुधा महिला का apply कर रहे हैं तो आप यहाँ पे उनके पती का नाम fill करेंगे and अगर कोई जेंड से थे उनका पिता का नाम यहाँ पे fill करेंगे फि आप यहाँ पे general वाले ही option पे click करेंगे फिर candidate का mobile number fill करेंगे email ID है तो वो भी fill करेंगे and address में अधार पे जो भी address है वो address को यहाँ पे fill कर देंगे नीचे scroll करेंगे तो आप से यहाँ पे bank का details मांगा जाएगा जिन पे आपको 12,000 की रासी प्राप्त होगी तो account details में सबसे प आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपका account number मांगा जाएगा तो आपका जो भी account number है बिल्कुल सही and correct यहाँ पे fill करेंगे उसी bank account number को यहाँ पे फिल करेंगे और उसके बाद आपके bank के passbook का first page को यहाँ पे upload करेंगे first page मतलब जहाँ पे आपके bank account का पूरे details रहता है account number, ifc code, photo, signature यह सारा कुछ first page पे दिया रहता है तो उसी page को scan करके यहाँ पे upload करेंगे याद रखे कि passbook को upload करने से पहले उसका format को आप pdf, jpg, png किसी भी format में upload कर सकते हैं और उसका जो file size है उसे 200, मतलब 200 kb से कम रखना है उससे ज्यादा रखेंगे तो यहाँ पे upload नहीं होगा यहाँ पर जो apply का option दिया हुआ है आप इस option पर क्लिक कर देंगे तो जैसे ही आप लोग apply का option पर क्लिक करेंगे तो आपका application यहाँ पर successfully submit हो जाएगा इसके बाद आप लोगों को एक application number यहाँ पर generate करके दे दिया जाएगा तो अब आपको क्या करना है इस application number को save करके अपने block में and block के officer के दुबारा यह check किया जाता है कि यह सारा details सही है कि नहीं अगर आपका सारा details सही रहता है तो वहाँ से approval मिल जाता है और उसके बाद आपके खाते में balance भे दिये जाते हैं चाला ही बनाने के लिए 12,000 रुपिया आने में 15-20 दिन या फिम महीना दिन भी लग सकता है अगर आपका 12,000 रुपिये एक महीने के बाद भी नहीं आया है आपके account में तो इसके लिए अपने application status को check कर सकते हैं application status को check करने के लिए आपको यहाँ पे एक option दिखता है view application का पहुचाई से जानने के लिए आप simply यहाँ पर track status के option पर click करेंगे तो आपका जो currently status होगा आपके application का वो यहाँ पर so करने लएगा तो यहाँ पर इस application को submit किया है तो यहाँ पर application received का option दिख रहा है अगर आप कुछ दिन बाद अपने application status को check करेंगे तो आपका application status यहाँ पर और so करता है आपका application status यहां तक पहुस सकता है या फिर यहां पर पहुस सकता है या फिर डॉक्युमेंट में कुछ गलती होने के कारण आपका application यहाँ पर रिजक्ट भी हो सकता है तो दौसटो इस परगाव से आप अपने application status को भी check कर सकते हैं तो दौस्तो मैं आसा करता होगी है तो वीडियो को लाइक कॉमेंट एंड सेयर जरू कीजिएगा और इसे परकार के और वी इंफर्मेशनल कॉंटेंट देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिएगा थैक्स फॉर वाचिंग में वीडियो और जय हिंद जय भारत